दोस्तों Auron Mein Kaha Dum Tha के अंदर कितना दम है दोस्तों ये कल पता चलेगा। लेकिन वो कहते हैं ना कि एडवांस बुकिंग प्रारूप बना देता है किसी मूवी का, तो भाई सब खत्म हो गया दोस्तों, मतलब सारा दिन खत्म हो गया भाई। मूवी अभी तो रिलीज होगी ना, मूवी के बारे में हम लोग कुछ फालतू नहीं बोल सकते। लेकिन एडवांस बुकिंग के लिए गाइस समय खत्म हो चुका है, अब चंद कुछ घंटे बचे हैं, ये मूवी कल रिलीज हो जाएगी। मूवी का क्या होगा बॉक्स ऑफिस में वो वक्त बताएगा, लेकिन यहाँ पे कुछ लोगों ने इमेजिनेशन गाइस कर दिया है कि मूवी कितनी ओपनिंग ले सकती है। तो यहाँ पे हम अपना फाइनल दोस्तों ओपिनियन आपको बताएंगे कि ये मूवी क्या करेगी और एडवांस बुकिंग का फाइनल नंबर क्या है। वहीं इसके अलावा दोस्तों उलझ मूवी क्या अपने जाल में उलझ गई है क्या, या बॉक्स ऑफिस में ये कुछ कलेक्शन सुलझा पाएगी, आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग जानेंगे। तो कीजिए ना लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको इस तरीके के वीडियोस मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि Auron Mein Kaha Dum Tha का क्या हालचाल है। और जहां हम लोग सुबह बात किए थे तो नेशनल चैन में कुछ थाउजेंड टिकट भी सोल्ड आउट नहीं हुए थे, लेकिन इस वक्त आप लोग कह सकते हो कि अराउंड टू अराउंड मूवी लगभग रिलीज ही हो रही है गाइस, होने वाली है। और नेशनल चैन में कुछ पाँच हज़ार से करीब दोस्तों यहाँ पर मतलब पाँच हज़ार के करीब कुछ यहाँ पर टिकट सोल्ड आउट हो गए हैं। जी गाइस, पाँच हज़ार नेशनल चैन से और छः हज़ार था सरफिरा का। नेशनल चैन में तो मे बी शायद सरफिरा के कलेक्शन को गाइस ये तोड़ देगी, लेकिन ऑल जो गाइस थिएटर्स हैं उसमें शायद ना तोड़ पाएँ, क्योंकि अभी के हिसाब से गाइस जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब आप लोग कह सकते हो कि इस मूवी के जो ऑल थिएटर्स जो गाइस टिकट सोल्ड आउट हुए हैं वो कुछ करीब लगभग तेईस हज़ार के करीब हुआ है। जी हाँ, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड गाइज यहाँ पे जो टिकट है वो सोल्ड आउट हुए हैं। शोज़ की बात करते हैं तो भाई सरफिरा को तो आठ हज़ार शो मिल गए थे, लेकिन यहाँ पे इसको तो सिर्फ और सिर्फ पैंसठ शो शो छः हज़ार पाँच सौ, यानी कि जो गाइज ये मूवी है ये शोज़ भी काफ़ी कम लिए हुए हैं। एवरेज टिकट प्राइस भी कम है दो सौ रुपये, जबकि दो सौ तीस या चालीस रुपये था सरफिरा का। आप लोग बोलोगे कि भाई क्यों कर रहा है सरफिरा से कंपैरिजन, क्या सरफिरा के बराबर कलेक्शन होने वाला है क्या? तो गाइस देखो मे बी हो, हो कुछ भी सकता है, क्योंकि एडवांस बुकिंग तो सरफिरा से भी इस वक्त कम है। हालांकि ये फाइनल तो नहीं है, वैसे तो मेरा फाइनल रिपोर्ट है, लेकिन गाइस अभी भी कुछ घंटे रहता है, मे बी सुबह तक आपको पाँच दस लाख रुपए एक्स्ट्रा होता हुआ दिखाई दे। लेकिन इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आप लोग कह सकते हो कि कुछ सैंतीस लाख रुपए, जहाँ गाइस थर्टी सेवन लाख रुपीज़ की एडवांस बुकिंग हुई है। और अगर गाइस यहाँ पे हम लोग शहर वाइज ऑक्यूपेंसी आपको बताएं तो ये जो मूवी है दिल्ली में लगभग भी लगभग अगर हम लोग दोस्तों दिल्ली की बात करते हैं तो कुछ कमा के दिया है लगभग साढ़े छः लाख रुपए। शो साढ़े छः सौ हैं, हालांकि एक शो हाउसफुल हो गया, ये कैसे हो गया भाई कुछ समझ नहीं आ रहा। गाइज अगर हम लोग मुंबई की बात करते हैं तो कुछ छः लाख रुपए ये शहर भी दे गया है, और दिल्ली में एक परसेंट की ऑक्यूपेंसी, भाई मुंबई में दो परसेंट की ऑक्यूपेंसी, पाँच सौ शोज, एक हाउसफुल, छः फीलिंग फास्ट। ये चमत्कार कैसे हुआ भाई? कौन है वो महान लोग जिन्होंने इस मूवी के आ, कुछ शो को फीलिंग फास्ट कर दिया। बहरहाल पुणे की बात करते हैं तो भाई मामला लाखों में भी नहीं है, हज़ारों में है। 150 शोज, एक परसेंट की ऑक्यूपेंसी। बेंगलुरु जीरो परसेंट की ऑक्यूपेंसी, हज़ारों में है मामला, 218 शोज। हैदराबाद लगभग लाख भी दोस्तों नहीं हुआ मामला, लगभग एटी फाइव हज़ार रुपये की गाड़ी टिकट सोल्ड, मतलब एडवांस बुकिंग हुआ है, एक सौ तिरसठ शोज। कोलकाता, चल मामला यहाँ पे लाखों में तो है भाई, डेढ़ लाख रुपए गाइस, और एक सौ सतहत्तर शोज। अहमदाबाद लगभग भी लगभग एक लाख दो सौ पंचानवे शोज, एक प्रतिशत की ऑक्यूपेंसी। चेन्नई आधा लाख तैंतीस गाइस शोज, हालांकि यहाँ पे आठ परसेंट की ऑक्यूपेंसी है। सूरत की बात करते हैं एक सौ चालीस शोज। जयपुर की बात करते हैं एक सौ एक शोज, ऑक्यूपेंसी जीरो प्रतिशत की। चंडीगढ़ साठ शोज, ऑक्यूपेंसी गाइस जीरो प्रतिशत की। भोपाल में हालांकि मामला लाखों में है और ऑक्यूपेंसी आठ प्रतिशत की है, इकसठ शोज। तो गाइज ये वही बंदा है जिन्होंने शैतान जैसी गजब तरीके की गाइज मूवी दी थी इस साल। मैदान का भी हाल ठीक ही था भाई, लेकिन यहाँ पे Auron Mein Kaha Dum Tha का गाइज लगता है कि इस वक्त एडवांस में दम घुट गया है। और ये जो मूवी है बहुत वर्स दोस्तों एडवांस की है, सैंतीस लाख रुपए। और मे बी शायद अगर हम लोग सुबह उठ के देखेंगे तो ये सैंतीस कुछ चालीस पैंतालीस या अधिक से अधिक पचास लाख हो जाएगा, जो कि सरफिरा के सत्तर लाख से दोस्तों कम है। ओपनिंग डे वर्स दोस्तों इसका होने वाला है। अब ऑल आइज ऑन यहाँ रिव्यूज़, जगह इस मूवी के रिव्यूज़ अगर ठीक आते हैं, आजकल हम लोग देख रहे हैं कि लोग रिव्यूज़ के ऊपर भी यकीन नहीं कर रहे, बस जैसा है उसके ऊपर ही दोस्तों लोग जाते हैं देखने के लिए। लेकिन अगर मूवी के वर्ड ऑफ माउथ अच्छी होंगे, कुछ अलग ही दिखा देगा यहाँ पे भाई नीरज पांडे, तो कुछ हो सकता है, नहीं तो गाइज उम्मीदें बहुत कम है। फिर भी गाइज मैं अगर आपको बोल के चलूँ कि ये मूवी मेरे एक्सपेक्टेशन के अनुसार कितना कमा सकती है, तो भाई देखो इस मूवी का ये बजट बहुत अच्छा खासा है। Ajaydevgn की मूवी होगी और बजट नहीं होगा भाई, ठीक बजट है, अस्सी करोड़ रुपए करीब आप लोग मान सकते हो। लेकिन मेरे एक्सपेक्टेशन दोस्तों इस मूवी के अगर हम लोग देखें, वैसे तो गाइस सरफिरा से इसकी एडवांस कम है, लाइफ टाइम हम लोग कल सुबह पचास लाख रुपए की बात कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल दोस्तों एडवांस उससे कम है। तो आप लोग बोलोगे ढाई करोड़ से कम होगा, लेकिन नहीं, वहाँ सरफिरा में एक दिक्कत थी कि वो रीमेक था तो लोग मूड ही नहीं बनाए जाने का देखने के लिए, लेकिन इसमें मूड बन सकता है और हो सकता है कि एटलीस्ट सरफिरा से तो ज़्यादा ही कमाई करेगी। अब वो एक लाख दो लाख एक्स्ट्रा करे करेगी ज़रूर। तो मैं ढाई करोड़ से लेके तीन करोड़ के बीच में दोस्तों कुछ अनुमान लगा के जा रहा हूँ, बाकी तो कल देख लेंगे क्या होता है, कितना दम है। बहरहाल इसके अलावा दोस्तों जाह्नवी कपूर जो कि आजकल काफ़ी हटके मूवी बना रही है भाई, मिस्टर एंड मिसेस माही हमने इनकी देखी, इस साल और भी क्या कोई आई थी, और अब उलझ, अब उलझ मूवी में उनकी एक्टिंग अच्छी लग रही है, मूवी देखते हैं कैसा होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं एडवांस बुकिंग की, तो उलझ मूवी के दोस्तों जो नेशनल चैनल से टिकट है वो कुछ करीब ढाई हज़ार के करीब दोस्तों हुआ है। मे बी शायद इसके नंबर्स के रिपोर्ट्स तो आना गाइस बंद ही हो गए हैं, मतलब ऑफिशियली गाइस यहाँ पे हमारे पास या फिर सैकनिक के कोई रिपोर्ट्स हैं ही नहीं, तो हम लोग आपको बताएं भी क्या। लेकिन गाइज एज अगर हम लोग यहाँ पे आपको शोज़ की बात बताएं तो कुछ चार पाँच हज़ार शोज़ लेने में ये भी कामयाब हुई है। जी हाँ गाइज, और अगर हम लोग बुक माई शो इंटरेस्ट इसका आपको बताते हैं तो ये ज़्यादा है भाई, ज़्यादा है ये Auron Mein Kaha Dum Tha से लगभग 47-48 के दोस्तों बुक माई शो इंटरेस्ट हैं। शोज़ की बात करते हैं, मुंबई, दिल्ली, हर जगह गाइस 400-500 शोज़ इसको दिए गए हैं। पुणे में कुछ अराउंड 100 शोज़। तो रिपोर्ट्स नहीं है, लेकिन फिर भी नेशनल चैनल्स के अनुसार दोस्तों हम लोग इसके डे वन के एडवांस बुकिंग प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो अराउंड टू अराउंड दोस्तों ये मूवी डेढ़ करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है। उलझ मूवी जिसका बजट ठीक ठाक है भाई, 25 से 30 करोड़ दोस्तों इसका बजट है, प्रोडक्शन वैल्यू काफ़ी अच्छी है। अब कुछ स्पेशल स्क्रीनिंग में इसके रिव्यूज़ अच्छे आ रहे हैं, हम देखते हैं क्या होता है। लेकिन इतना ज़रूर है कि मूवी अगर अच्छी निकली तो मूवी दोस्तों कह सकते हैं कि Auron Mein Kaha Dum Tha कि नाक में दम कर सकती है। लेकिन फ़िलहाल दोस्तों आप लोग कह सकते हो कि इसके ऐसा कोई रिपोर्ट्स हमारे पास नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे इसका एक्सपेक्टेशन है डेढ़ करोड़ रुपए का। आपका क्या इसमें कहना है, अपना टेक कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।